स्वागत है आप सभी का EDUCATION OF AYURVEDA में। आज आप सभी के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक लेकर के आया हूँ। बहुत सारे लोग का कमेंट भी आ रहा था कि सर कुछ ऐसी बीमारियां हैं और जो हमारे सिलेबस में दी हुई हैं, संस्कृत में बीमारियां हैं और उनको अच्छे से एक्सप्लेनेशन चाहिए था। बहुत सारे स्टूडेंट के कमेंट ऐसे आ रहे थे, तो आज आप सभी के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक लेकर के आया हूँ। जितनी भी बीमारियां हैं उनके संस्कृत में जो नाम है उनका हिंदी में एक्सप्लेनेशन, और कुछ ऐसी बीमारियां हैं जो कि रेगुलर एग्जाम में पूछ दी जाती हैं, संस्कृत में ही पूछी जाती हैं और आपको हिंदी में एक्सप्लेन करके लिखना होता है। तो दिक्कत होती है ऐसे स्टूडेंट जो बीमारियों के बारे में नहीं जानते हैं। तो ये वीडियो उन सभी स्टूडेंट के लिए जो आयुर्वेद से जी एन एम कर रहे हैं, बी फार्मा कर रहे हैं या बी एम एस कर रहे हैं या डी फार्मा कर रहे हैं, तो सभी स्टूडेंट के लिए टॉपिक बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो बिना स्किप किए वीडियो को लास्ट तक देखिएगा और जो चैनल पे नए हैं वो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। वीडियो अच्छी लगती है तो लाइक कीजिए और जो चीज़ें ना समझ में आए उसको कमेंट कीजिए। तो चलिए बिना टाइम वेस्ट किए टॉपिक की ओर चलते हैं। तो आज का जो टॉपिक है, जितनी भी बीमारियां हैं, जो बीमारियां आपके सिलेबस में दी हुई हैं, जो भी मैंने अभी आपके कोर्स के अकॉर्डिंग मैंने बताया, तो जो भी बीमारियां आपको सिलेबस में दी हुई हैं और उन बीमारियों को संस्कृत में क्या कहते हैं और हिंदी में उनका क्या नाम है, तो संस्कृत में जो बीमारियां हैं उनको हिंदी में एक्सप्लेन करके मैं बताऊंगा। तो आज मैं आप सभी को मैक्सिमम ट्वेंटी डिजीज जो है संस्कृत में उनको मैं एक्सप्लेन करके हिंदी में बताने वाला हूं, और कुछ ऐसी बीमारियां जिनको मैं पॉइंट आउट करूंगा और उसको अच्छे से एक्सप्लेन करके समझा भी दूंगा ताकि आप एग्जाम में आसानी से लिख सकें। तो चलिए देखते हैं। तो जैसा कि मैंने यहाँ पे पहले से ही मेंशन कर दिया है और बहुत सारी बीमारियां हैं जिनको मैंने लिख दिया है, तो बारी बारी से मैं सबको बताते भी जा रहा हूँ। जो सबसे पहली बीमारी है उसको संस्कृत में कहा जाता है शीतला। तो शीतला जो संस्कृत नाम है आपको आपके सिलेबस में मिल जाएगा। ज्यादातर जो जी एन एम के स्टूडेंट हैं या डी फार्मा के हैं, बी फार्मा के, बी एम एस के स्टूडेंट हैं, उनके सिलेबस में बीमारियां जो हैं संस्कृत में ही हैं और बीमारियों को आपको एक्सप्लेन करके लिखना होता है एग्जाम में। कभी कभी सिलेबस के बीच में आ जाता है तो आप कंफ्यूज हो जाते हो कि इस बीमारी को हम क्या कहेंगे या इसके बारे में जानते हुए आप नहीं लिख पाते हो। तो इसी सुविधा के लिए मैं आप सभी को बता रहा हूँ। तो शीतला चेचक को हिंदी में, संस्कृत में शीतला कहा जाता है और हिंदी में इसको चेचक कहा जाता है। उसी तरह से आपको सिलेबस में छिक्का मिलेगा, छिक्का संस्कृत नाम है जबकि इसको हम छींक कहते हैं। उसी तरह से पांडु है जिसको हम हिंदी में पीलिया कहते हैं। पांडु रोग जो है वो पीलिया को हिंदी में पीलिया कहा जाता है। कभी कभी कई जगह आपको कामला भी मिल जाएगा, तो कामला को भी पीलिया ही कहते हैं। तो कामला रोग और पांडु रोग ये पीलिया को ही कहा जाता है। उसी तरह से पीड़िका है, तो पीड़िका जो है फोड़ा और फुंसी को पीड़िका कहा जाता है। उसी तरह से व्रण अगर आता है, कहीं कहीं जगह व्रण पूछ देता है, तो व्रण को भी हम फोड़ा ही कहते हैं, फोड़ा फुंसी कहते हैं। उसी तरह से अजीर्णम है, अजीर्ण अपच को कहा जाता है, बदहजमी को कहा जाता है या कब्ज को अजीर्णम कहा जाता है। उपदंश है, उपदंश जो है गर्मी या लू को बोला जाता है, उपदंश गर्मी या लू को बोलते हैं। उसी तरह से सोथ है तो सूजन को बोला जाता है, सोथ संस्कृत में सोथ बोला जाता है और हिंदी में सूजन बोला जाता है। उसी तरह से श्वास लिखा हुआ है या श्वास अगर आ जाता है तो श्वास या श्वास जो है दमा को कहते हैं। कासा है तो कासा मतलब खांसी होता है। उसी तरह से मधुमेह है तो मधुमेह मतलब डायबिटीज है। रक्तचाप, रक्तचाप का मतलब आपका ब्लड प्रेशर। फिर विद्रधि है तो विद्रधि कैंसर को बोला जाता है, संस्कृत में विद्रधि कहते हैं और हिंदी में कैंसर कहते हैं। बीसूचिका है तो बीसूचिका हैजा रोग को कहते हैं, बीसूचिका। उसी तरह से सन्निपात ज्वर है तो सन्निपात ज्वर टाइफाइड को कहा जाता है, सन्निपात ज्वर संस्कृत में सन्निपात कहते हैं, हिंदी में टाइफाइड कहते हैं। उसी तरह से हिक्का है, हिक्का हिचकी को कहते हैं। फिर आगे चलते हैं, आगे जो बीमारी है वो है अतिसार, और अतिसार दस्त को बोला जाता है। ज्वर बुखार को कहते हैं। उसी तरह से पक्षाघात है, लकवा को पक्षाघात कहा जाता है। उसी तरह से प्रतिश्याय है, प्रतिश्याय मतलब जिसको जुकाम कहते हैं। प्रवाहिका है जिसको हम पेचिस कहते हैं, इंग्लिश में डिसेंट्री भी कहा जाता है। तो इसी तरह से जितनी बीमारियां हैं, मतलब कि लगभग बीस बीमारियां मैंने आपको बताया संस्कृत में। आप चाहें तो ये बीमारियों में से जिसको आपको एक्सप्लेनेशन अच्छी तरह से चाहिए तो आप बताइएगा, मैं उसको एक्सप्लेन भी करके दे दूंगा। अभी कुछ ऐसी बीमारियां हैं जिनको मैं बारी बारी से एक्सप्लेन करके आपको अच्छी तरह से समझा दूं ताकि आप एग्जाम में आसानी से उसको लिख सकें कि ये बीमारी है, होती कैसे है, इसका संक्रमण किस हिसाब से शरीर में फैलता है, शरीर को नुकसान कितना पहुंचाता है और इसमें किस तरह के इलाज आप पेशेंट को करने के लिए बता सकते हो, या कौन कौन सी जो चीज़ें हैं, परहेज है या क्या चीज़ें एक्सरसाइज वगैरह है, क्या चीज़ें आप करने को बता सकते हो। तो ये सारी चीज़ें आप लिख करके अपने क्वेश्चन का आंसर कंप्लीट कर सकते हो। अगर किसी भी बीमारी के बारे में सेपरेट करके अगर पूछ देता है तो आप आसानी से उसको लिख सकें। तो मैं बारी बारी करके कुछ बीमारियों को मैं एक्सप्लेन करके भी बता देता हूँ। तो आइए समझ लेते हैं बीमारियों को। कुछ बीमारियां जो हैं फुल्ली एक्सप्लेनेशन के साथ मैं बता रहा हूँ। तो जैसा कि पहले नंबर पे जो मैंने बीमारी लिखी है वो संस्कृत में उसको कुष्ठ कहते हैं, संस्कृत में कुष्ठ और हिंदी में इसको कोढ़ कहा जाता है। अगर बीमारी की बात करें तो इसका सामान्य परिचय में आप आसानी से लिख सकते हैं, कोई ज़्यादा मतलब डिफिकल्ट नहीं है कि आपको समझ में ना आए और आप ना लिख पाएँ। तो सामान्य परिचय में आप ये लिख सकते हैं कि ये बीमारी जो है पूरी उम्र चलने वाली बीमारी है, इसलिए क्योंकि ये जो बीमारी है लंबे समय तक रहती है और जल्दी सही नहीं होती है। और ज़्यादातर जब ये बहुत बड़ी पूरे शरीर में जब फैल जाता है, पूरे शरीर पे फैल जाता है, तो त्वचा के ऊपरी सतह को पूरी तरह से खराब कर देता है। कभी कभी ऐसा हो जाता है कि इसमें पेशेंट को लकवा मार जाता है, जैसा कि मैंने यहाँ पे मेंशन कर दिया है। और आपको सबसे ज़्यादा जो जरूरी बात है उसमें मेंशन ये करना होगा कि ये जीवाणु से होने वाली बीमारियां हैं। तो जीवाणु कौन कौन से हैं, तो दो तरह के जीवाणु यहाँ पे मेंशन किया हुआ मैंने, माइकोबैक्टीरियम लेप्राई पहला जो जीवाणु है, और दूसरा जो है तो माइकोबैक्टीरियम लेप्रोमेटासिस और माइकोबैक्टीरियम लेप्राई दो जीवाणुओं के कारण होता है। और ये कम्युनिकेबल डिजीज है, मतलब कि छूने से फैलता है। अगर किसी पेशेंट को ये बीमारी हुई है नहीं है, वो अगर आदमी उसके संपर्क में आता है तो उसको ये बीमारी आसानी से एक शरीर से दूसरे शरीर में पहुंच जाता है। और ये कम्युनिके कम्युनिकेबल बीमारी है तो ये छुआछूत से फैलता है। और बीमारी बता चुका हूं मैं कि बीमारी की वजह से अगर कभी कभी ऐसा होता है कि पेशेंट को लकवा मार जाता है, शरीर का हिस्सा जिसमें कोढ़ हुआ है वो काम करना बंद कर देता है। तो सामान्य से भाषा में अगर अपनी भाषा में अगर लिखना चाहे तो आप आसानी से ये सारी चीजें इस बीमारी के बारे में लिख सकते हो। उसी तरह से दूसरी जो बीमारी है कुब्जा, इसको संस्कृत में कुब्जा कहते हैं और हिंदी में कुबड़ा कहा जाता है। तो कुबड़ा आप देखे भी होंगे, बहुत सारे ऐसे पेशेंट आपको दिख जाते होंगे। तो कुबड़ा जो है एक तरह का रोग है जो कि हमारे रीढ़ की हड्डी में हो जाता है। रीढ़ की हड्डी में अगर कमी है, रीढ़ की हड्डी पे ज्यादा दबाव पड़ रहा है, ज्यादा ऐसे जो लोग हैं ज्यादा वजन उठाते हैं पीठ पे या एक ही पोजीशन में लंबे समय तक बैठे रहते हैं, तो उनको ये बीमारी हो जाती है। तो इसमें होता क्या है कि पीठ के ऊपरी हिस्से पर हड्डी का आकार गोल आकार का हो जाता है और वो एक कुबड़ का टाइप बन जाता है, जिससे पेशेंट को कुबड़ा या कुब्जा बोला जाता है। तो इसमें सिंपली होता क्या है कि रीढ़ की हड्डी पे दबाव पड़ता है। तो ज्यादातर ये जो है वजन उठाने से और एक ही जगह पे ज्यादा लंबे समय तक बैठे रहने से होता है। जैसे कि मैंने आपकी सुविधा के लिए यहाँ पे मेंशन किया हुआ है, आप देख सकते हो कि सिंपली कुछ पॉइंट है डायरेक्टली जो आपके दिमाग में है और इससे आप अपना एक्सप्लेन करके अच्छी तरह से आप लिख सकते हो। तो पहली चीज मैंने लिखा है किसी भी उम्र में हो सकता है, तो मतलब कि जो कुब्जा रोग है, जो कुबड़ा रोग है, वो किसी भी आयु में हो सकता है। एज की बाउंडेशन नहीं बताया गया कि आप ज्यादा जो बूढ़े लोग हैं उन्हीं को ये बीमारी होती है, ऐसा नहीं। मैंने पहले ही बता दिया, ज्यादा वजन उठाते हैं, एक ही पोजीशन में लंबे समय तक अगर बैठे रहते हैं तो उससे भी ये बीमारी हो सकती है, अगर आदत में है आपके तो तो ये किसी भी उम्र में हो सकता है। दूसरी चीज जो बार बार मैं बता रहा हूँ, अत्यधिक भार उठाने से, एक ही स्थान पर अधिक समय तक बैठे रहने से ये हो सकता है और अधिकांशतः बूढ़े लोगों में होता है और ज्यादातर ये महिलाओं में, जो लोग ज्यादा बुजुर्ग हो गए उनको भी ये हो सकता है। तो कुब्जा और कुबड़ा मतलब कि हड्डी, रीढ़ की हड्डी जो है टेढ़ी हो जाती है और पीछे का हिस्सा थोड़ा सा निकल आता है। उसी क्रम में अगर चलें तो नेक्स्ट जो बीमारी है तीसरी जो बीमारी मैंने मेंशन की हुई है पामा। तो मैं पहले भी बता चुका हूं कि संस्कृत में कुछ बीमारियां ऐसी हैं जो अलग अलग नाम है, अलग अलग हिंदी में भी उसको अलग अलग नाम से जाना जाता है। तो पामा को खसरा कहते हैं, कहीं कहीं आपको पामा से पामा खुजली को भी कहा जाता है। तो यहाँ पे पामा जो है खसरा मैंने यहाँ पे लिखा हुआ है। तो बीमारी का अगर मेन जो चीज देखें कि ये किस चीज का संक्रमण है, तो ये श्वास नली का संक्रमण है, मतलब कि हमारी जो श्वसन तंत्रिका है उसको प्रभावित करता है। ये संक्रामक रोग है, मतलब कि ये भी कम्युनिकेबल है, एक जगह से दूसरे जगह ये बीमारी ट्रांसफर हो सकती है, एक पेशेंट से दूसरे पेशेंट में ये जाती है। तो ये बीमारी फैलने का जो मेन जो कारण है वो खांसने से, छींकने से या बलगम से या लार से एक जगह से दूसरे जगह तक ये फैल जाता है। और पहले ये बीमारी बहुत ज्यादा होती थी, लेकिन इसकी वैक्सीन जब आ गई है, वैक्सीन लग जा रही है, तो इससे ये खतरा कम हो गया। मतलब ये बीमारी खसरा की जो बीमारी है अब कम हो रही है, पहले ज्यादातर होती थी, अब ये कम हो रही है। उसी तरह से नेक्स्ट अगर बीमारी देखेंगे तो वात रोग है। तो वात रोग वात रोग मतलब वात रोग मतलब वात का रोग भी कह सकते हैं, लेकिन सामान्यतः हम वात रोग को हिंदी में गठिया कहते हैं और गठिया को ही एक्सप्लेन करके मैं बता रहा हूँ। वैसे वात रोग अगर वात रोग अगर आ रहा है तो वात जो जो त्रिदोष है, वात पित्त कफ, तो उसमें जो वात आता है उससे जो रोग हो रहा है उसको वात रोग कहा जाता है, लेकिन वात रोग गठिया को भी कहते हैं। इसका जो मेन कारण है, जब यूरिक एसिड के क्रिस्टल हड्डियों में जमा हो जाता है, यूरिक एसिड का जो क्रिस्टल है अगर जमा हो जाता है, उसका जमाव ज्यादा हो जाता है तो गठिया होता है। और इसके कारण शरीर में क्या क्या विकृति होती है, शरीर में जोड़ों में जहां भी ज्वाइंट है वहां पे ज्यादा पेन होने लगता है, सूजन हो जाता है, लाल वहां का जो प्रभावित जो हिस्सा है वो लाल रंग का हो जाता है, लालिमा हो जाती है, वहां पे गर्माहट रहती है और बहुत ज्यादा दर्द होता है, अकड़न हो जाती है। तो ये वात रोग मतलब कि गठिया के लक्षण है। और ज्यादातर अगर देखें तो उंगलियों पे, पैर की उंगलियों पे ज्यादा प्रभाव दिखाता है, या ज्वाइंट में जहां भी फिंगर है वहां पे ज्यादा आपको प्रभाव दिखेगा, हड्डियां थोड़ी सी मुड़ जाती हैं या बाहर की ओर आ जाती हैं, तो वो वात रोग के लक्षण है, गठिया का लक्षण है। तो ज्यादातर ये जो बीमारी है, मेन मेन जो चीज है आपको लिखने वाली जो है कि ये यूरिक एसिड के क्रिस्टल जमा हो जाने के कारण शरीर में हो जाता है। उसी तरह से और भी बीमारियां हैं, जैसे कि कैंसर जो है, मैंने पहले ही आपको कैंसर को बता दिया है। तो कैंसर को विषवर्णन विषवर्णम भी कहा जाता है, तो विष वर्णिका भी कहते हैं, विषवर्णम भी कहा जाता है। तो विषवर्णिका कहने का मतलब ये है कि ये जो है विषाणुओं के वजह से हो रहा है और ज्यादातर ये कोशिकाओं को प्रभावित करता है। ये जो बीमारी है हमारे शरीर में जो कोशिकाएं बन रही हैं उनको प्रभावित करता है। जैसे कि आपने कोशिका के बारे में पढ़ा होगा तो आपको पहले से ही पता होगा कि बहुत सारे ऐसे सेल हैं शरीर में जो कि हमेशा बनते रहते हैं और नष्ट भी होते रहते हैं। तो ये जो प्रोसेस है इसी के ऊपर अटैक करते हैं कैंसर के जो विषाणु और उस हिस्से को पूरी तरह से नष्ट करने लगते हैं। तो इसलिए ये बहुत बीमारी जो है बहुत जानलेवा हो जाती है। और अभी तक आपको पता है कि इसका कोई इलाज नहीं है, बस हम उसके दायरे को कम कर सकते हैं। बीमारी फैल रही है तो उसको हम बस कंट्रोल करके रख सकते हैं। केमोथेरेपी है, बहुत सारी चीज़ें हैं इसमें, लेकिन आपको अगर परिचय के परिचय बस देना है तो अगर संस्कृत में बीमारी आ जाती है तो एक्सप्लेनेशन में आप इतना लिख सकते हैं। उसी तरह से अतिसार है, तो अतिसार है बताया गया आपको अतिसार। पेचिस है, पेचिस भी आपको पता है कि पेचिस में अगर आपको आज पेचिस लिखने के लिए प्रवाहिका मैंने बताया आपको, संस्कृत में प्रवाहिका और हिंदी में पेचिस कहा जा रहा है। तो प्रवाहिका अगर है तो उसमें अगर आप लिख लिखना चाहें तो आप सिंपली लिख सकते हैं कि ये जो है एंट अमीबा हिस्टोलिटिका से होता है, अमीबा की ही प्रजाति है। और इसके जो सिस्ट हैं वो इतने ज़्यादा छोटे होते हैं कि अगर साफ सफाई का ध्यान न दे, कच्ची फल सब्जियों को अगर खाएं हम, तो वो हमारे शरीर में पहुंच जाता है और उसके बाद से हमारी आंतों में इकट्ठा हो जाता है और धीरे धीरे आंत की वाल को काटने लगता है, शरीर में प्रवेश करने लगता है। तो पहले लक्षण में क्या होता है कि म्यूकस जो है मल के रास्ते से बाहर आता है, सफेद तरह का पेचिस आपको दिखेगा। फिर धीरे धीरे वही जब विकसित हो जाते हैं तो वो आंत की वाल को काट देते हैं, जिससे लाल तरह का पेचिस बाहर आने लगता है। तो ये पूरे तरीके से शरीर में फैल जाते हैं और डिहाइड्रेशन भी हमारे शरीर में होने लगता है। तो इसमें इलाज की जरूरत होती है। तुरंत अगर आपको पता चले कि डिसेंट्री हो रही है तो आप तुरंत अगर इलाज न नहीं कराते हैं तो डिहाइड्रेशन की वजह से बहुत ज़्यादा कमजोरी हो जाती है। तो इस तरह से कुछ ऐसी बीमारियां हैं जिनको आप अपने मन से भी आप उसमें पॉइंट आउट करके आप अच्छी तरह से एक्सप्लेनेशन के साथ लिख सकते हैं। तो आशा करता हूं कि संस्कृत के बीमारियों के ऊपर जो आपकी कंफ्यूजन थी कुछ हद तक क्लियर हो चुकी होगी। अभी भी कुछ कंफ्यूजन अगर रह गई हो तो आप कमेंट कीजिए कि आपको क्या चीज़ें नहीं समझ में आई, तो मैं कोशिश करूंगा कि उन चीज़ों को अच्छी तरह से एक्सप्लेन करके आपको बताऊं। और अगर टॉपिक इंपॉर्टेंट लगता है तो दूसरों तक भी पहुंचाने की कोशिश कीजिए। मैं बार बार कहता हूं कि वीडियो को शेयर कीजिए ताकि जिनको नहीं पता है वो इन सारी चीज़ों को देखें और उन्हें अपना टॉपिक अच्छी तरह से समझ में आए। और मैं बारी बारी कोशिश कर रहा हूँ कि आपकी हर कमेंट का मैं समाधान करूँ, हर कंफ्यूजन को दूर करने की कोशिश कर रहा हूँ। और आशा करता हूँ कि आपकी कुछ हेल्प जो संस्कृत के ऊपर जो आपकी डिमांड थी कि नहीं संस्कृत की बीमारियों के बारे में एक्सप्लेनेशन चाहिए, तो वो आपको मैं पूरी कर पाया हूँ। वीडियो में लास्ट तक बने रहने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।